Hello everyone, I'm saket bajpai, Director of Prayaas Physics Classes, Dehradun. Welcome students, welcome to the third lecture of this beautiful chapter, MECHANICAL PROPERTIES OF FLUIDS. तो बच्चों इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे ऐसे FLUIDS की जिन्हें हम लोग एक्सेलरेट करवा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, हम लोग दो चीजों को अभी डिस्कस करने वाले हैं। एक तो है प्रेशर डिफरेंस और दूसरा है buoyant force in accelerating fluids, ठीक है। तो देखिए बच्चों, हम लोग किस तरीके से यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। हम लोग एक यहाँ पर एलिवेटर ले रहे हैं ना, एक एलिवेटर ले रहे हैं यहाँ पर, और साथ ही साथ एक कंटेनर है जिसमें हम लोगों ने लिक्विड को प्लेस करा है, ठीक है। अब सबसे पहली चीज जो हम लोग देखना चाहते हैं वो है प्रेशर डिफरेंस किनके बीच में, ए और बी, है ना। यहाँ पर दो पॉइंट्स हैं और इन पॉइंट्स के अराउंड हमने एक एरिया यहाँ पर बनाया है, है ना। और इस एरिया की जो वैल्यू है वो है डेल्टा एस, ठीक है। यहाँ और यहाँ जो है डेल्टा एस एरिया है, और आप समझ पा रहे हैं कि ये पूरा का पूरा FLUID है, उसमें मैंने एक ए और बी पॉइंट चुना है और यहाँ पर एक डेल्टा एस एरिया यहाँ पर चुना है, ठीक है। अब देखिए ए और बी के बीच में है ना जो डिफरेंस है, जो दूरी का डिफरेंस है वो है जेड का, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इन दोनों डेल्टा एस और इस जेड हाइट इसको मिला करके जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक सिलेंडर बनाया जा सकता है ना। जो सिलेंडर जो है वो एक्चुअली किसका है, इसी लिक्विड का है, ठीक है। और जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं एलिवेटर ऊपर की तरफ एक्सेलरेटेड है और इसका एक्सेलरेशन कितना है, ए नॉट है। तो अगर एलिवेटर एक्सेलरेटेड है तो ये FLUID भी एक्सेलरेटेड है, और इस FLUID के अंदर ये जो सिलेंडर हमने बनाया है, जो लिक्विड का ही सिलेंडर है, ये भी ऑब्वियस है कि एक्सेलरेटेड है ऊपर की तरफ, ठीक है। तो चलिए बच्चों इसका हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, जैसा कि हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, है ना। और हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो सिलेंडर है उसको मैंने यहाँ पर दिखाने की कोशिश करी है। तो हम लोग यहाँ पर क्या कह सकते हैं, इस सिलेंडर पर कौन-कौन से फोर्सेज एक्ट कर रहे होंगे। एक तो हम लोग कह सकते हैं कि इस पर फोर्स ऑफ ग्रेविटी नीचे की तरफ लग रहा होगा ना, उसे मैं वेट, वेट से दिखा देता हूँ, ठीक है। उसके अलावा मान लेते हैं कि प्रेशर एट पॉइंट ए जो है वो पी ए है, तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि एक ऊपर की तरफ है ना, इस तरीके से ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा इस पर, जो कि कितना हो जाएगा P A into delta S. उसी तरीके से बी पॉइंट पर अगर मैं प्रेशर पी बी मान रहा हूं तो हम लोग समझ पा रहे हैं यहाँ पर नीचे की तरफ एक फोर्स लगेगा, वो कितना होगा, P B into delta S के बराबर, ठीक है। तो बच्चों इनके अलावा कोई और फोर्स मुझे लगता हुआ नहीं दिख रहा है ना। तो हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो ये तीन फोर्सेज है इनकी मदद से जो एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ वो कितना आ रहा है, ए नॉट आ रहा है। बच्चों मैंने यहाँ पर सिर्फ वर्टिकल फोर्सेस को ही देखा है ना, इसके अलावा लिक्विड, बाकी की जो लिक्विड है ये इस पर ऑब्वियसली है ना इस तरीके से फोर्स लगा रही है, है ना। लेकिन हम लोग समझ पा रहे हैं कि हम लोग हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को तो देख नहीं रहे।
और वैसे भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, मतलब कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में सारे के सारे जो फोर्सेज है, है ना, उनको ऐड करके क्या आ रहा होगा, उनको ऐड करके जीरो ही आ रहा होगा। क्लियर है ये बात? तो यहाँ पर हम लोगों ने वर्टिकल डायरेक्शंस में लगने वाले सारे के सारे फोर्सेस को शो करा है। तो जैसा कि हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि अगर एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है तो नेट फोर्स भी हम लोग ऊपर की तरफ देखेंगे, वो कितना हो जाएगा, P A into delta S minus P B into delta S minus weight is equal to क्या होना चाहिए, तो ये होना चाहिए मास, है ना, मास इंटू एक्सेलरेशन जो कि ए नॉट है, ठीक है। तो चलिए इसे फर्दर हम लोग कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, P A minus P B, है ना, इसे मैंने कॉमन ले लिया, इंटू डेल्टा एस माइनस, अब हम लोग वेट को क्या लिख सकते हैं, तो वेट हो जाएगा एम इंटू जी, है ना, मास को हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, जो कि कितना हो जाएगा, rho into delta S into Z हो जाएगा, और जी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वेट बन जाएगा, इज इक्वल टू अगेन क्या आ जाएगा, rho into delta S into Z, और यहाँ पर ए नॉट है, ठीक है। तो देखिए डेल्टा एस जो है वो हर जगह से कैंसिल आउट हो जा रहा है, क्लियर है। तो हमारे पास देखिए क्या आ जाएगा, P A minus P B, है ना, इसकी वैल्यू कितनी आ जा रही है, तो देखिए यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं रो, है ना, rho multiplied by Z multiplied by A naught plus G के बराबर, है ना। तो हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अब ये जो लिक्विड है ये एक्सेलरेटेड था, तो इस बार, है ना, जो प्रेशर डिफरेंस है वो रो जी जेड के बजाय क्या आ रहा है, rho G plus A naught into Z. तो बेसिकली हम लोग समझ पा रहे हैं कि ए नॉट प्लस जी जो है वो किसका रोल प्ले कर रहा है, जी इफेक्टिव का प्ले कर रहा है रोल, है ना। मतलब कि अगर आप इस पूरे के पूरे सिस्टम को, है ना, इस एलिवेटर के फ्रेम से ही देखते हुए, अगर आप एलिवेटर में बैठ गए होते तो आप ऑब्वियसली ये कहते कि अब जो जी का काम पहले कर रहा था वो जी का काम अब कौन करेगा, जी प्लस ए नॉट करेगा, क्योंकि आप हर एक एलिमेंट पर क्या लगाएंगे, नीचे की तरफ स्यूडो फोर्स लगाएंगे, है ना, क्योंकि यहाँ पर आपका एक्सेलरेशन खुद ए नॉट है। तो बेसिकली यहाँ पर जो जी इफेक्टिव का रोल है वो कौन प्ले कर रहा है, ए नॉट प्लस जी कर रहा है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं बच्चों बॉयंट फोर्स की, है ना। देखते हैं कि इस बार बॉयंट फोर्स में क्या चेंज आएगा ना। तो फिर से हमारे पास एक एलिवेटर है जिसमें इस बार हम लोगों ने इस तरीके से पानी भर दिया है और इस एलिवेटर को जो है ऊपर ले जा रहा है again with the same acceleration A naught, है ना। ए नॉट एक्सेलरेशन से हम लोग इस लिफ्ट को ऊपर ले जा रहे हैं, ठीक है। और इसके अंदर आप देख पा रहे हैं कि लिक्विड है और ऊपर एक डक भी फ्लोट कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पर देखना चाहते हैं कि आखिर, है ना, इस बार कितना पॉइंट फोर्स जो है इस डक के ऊपर लग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज बच्चों आप एक यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि डक का वो वाला वॉल्यूम, है ना, वो वाला वॉल्यूम या वो वाला पोर्शन जो इस वक्त लिक्विड के अंदर डूबा हुआ है, तो एक्चुअली हम लोग समझ पा रहे हैं कि जब ये डक यहाँ पर नहीं था तब यहाँ पर क्या था, तब यहाँ पर ये जो वॉल्यूम है इतने वॉल्यूम का क्या था, लिक्विड था, ठीक है। और रिमेनिंग जो लिक्विड है वो तो अभी भी उसी तरीके से फोर्स लगा रही है जिस तरीके से, है ना, जिस तरीके से वो फोर्स लगाती अगर यहाँ पर डक के बजाय सिर्फ इतने पोर्शन का क्या होता, लिक्विड होता। क्लियर है ये बात? तो मैं यहाँ पर मास ऑफ द, है ना, मास ऑफ द लिक्विड जिसे इस डक ने यहाँ पर क्या करा है, डिस्प्लेस करा है, उसे मान लीजिए मैं कितना कह दे रहा हूँ, स्मॉल एम कह दे रहा हूँ, ठीक है। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि रेस्ट ऑफ द फ्लूइड उतना ही फोर्स इस पर अभी भी लगाएगी, है ना, इस डक पर, जितना फोर्स वो किस पर लगाती, ये जो पोर्शन है, है ना, ये जो पोर्शन है जिसे इस डक ने डिस्प्लेस करा है। तो मैं क्या कर सकता हूं, अगर मुझे निकालना है बॉयंट फोर्स तो मैं इस डक को रिप्लेस कर सकता हूं किससे, इतने ही वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड से, ठीक है। तो अब बच्चों आप थोड़ी देर के लिए इस डक को भूल करके सिर्फ ऐसे सोचिए कि जिस फ्लूइड को इसने डिस्प्लेस करा उसे मैंने वापस से यहाँ रख दिया, है ना। तो इस फ्लूइड का, इस फ्लूइड का अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो मैं क्या-क्या दिखाऊंगा, मैं इस पर दिखाऊंगा कि इस पर नीचे की तरफ force of gravity that is M G लग रहा है, ऊपर की तरफ बॉयंट फोर्स लग रहा है, और नेट में दिखाऊंगा कि इसका एक्सेलरेशन ए नॉट है, ठीक है। तो देखिए बच्चों यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ B minus M G is equal to M A naught. Clear है ये बात? तो यहाँ से देखिए बच्चों हमारे पास क्या आ जाएगा, बॉयंट फोर्स की वैल्यू इस बार आ जाएगी M G plus M A naught, या फिर इसको भी जी इफेक्टिव के टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं, B is equal to M into G plus A naught. तो बेसिकली यहाँ पर हम लोग क्या समझ पा रहे हैं कि जो जी इफेक्टिव है वो क्या है, जी प्लस ए नॉट है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि पहले बॉयंट फोर्स क्या होता था, वो होता था weight of the fluid displaced, लेकिन इस बार वो क्या हो रहा है, मास इनटू जी इफेक्टिव, है ना। मतलब कि अगर आप इस एलिवेटर के फ्रेम में ही बैठ गए, है ना, अगर इस एलिवेटर के फ्रेम में ही बैठ गए तब तो आपको जी की वैल्यू कितनी नजर आएगी, आपको ऐसा लगेगा कि अब जी की वैल्यू चेंज होकर के जी प्लस ए नॉट हो गई। तो उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि बॉयंट फोर्स कितना हो जाएगा, M into G plus A naught, ठीक है। चलिए बच्चों, तो अब हम लोग एक बहुत ही प्यारा केस देखने वाले हैं। इस केस में हम लोग देखने वाले हैं कि एक कंटेनर है, उसमें फ्लूइड है, और इस कंटेनर को हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देखिए इस तरीके से एक्सेलरेट किया जा रहा है, है ना। तो हमारा ध्यान होगा कि फ्री सरफेस जो है ना, जो आप देख पा रहे हैं कि ये जो फ्री सरफेस है इसका शेप अब कैसा हो जाता है, ठीक है। तो देखिए बच्चों यहाँ पर फ्लूइड के अंदर मैंने दो पॉइंट्स लिए हैं, ए और बी, और इनके अराउंड मैंने एक delta S area, small area एक यहाँ पर चुना है, है ना। और ए और बी के बीच में जो दूरी है वो एल से यहाँ पर डिनोट करी गई है।
अब देखिए बच्चों, यहाँ पर एक्सपेक्टेशन ये है, है ना, जैसा कि हम लोगों ने नेचर को स्टडी किया है ना, चीज़ों को स्टडी किया है, तो हम लोग ये उम्मीद रखते हैं कि जब ये आगे की तरफ एक्सेलरेट करेगी तो फ्लूइड का शेप थोड़ा ऐसा हो जाता है, ऐसा प्रैक्टिकली हम लोगों ने देखा है। तो अभी इस चीज़ को और जो है, है ना, प्रूव करके देखते हैं कि ऐसा होता भी है कि नहीं, या एग्जैक्टली ऐसा ही शेप आता है कि नहीं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, मान लेते हैं कि जो लेफ्ट वाला पोर्शन है, है ना, ये जो ए पॉइंट है, है ना, इसकी जो डेप्थ है वो मान लेते हैं कि एच वन है, और जो राइट वाला पोर्शन है दैट इज बी, उसकी डेप्थ मान लेते हैं कि एच टू है। क्लियर है ये बात? तो हम लोग यहाँ पर एक सिलेंड्रिकल रीजन अगेन इमेजिन कर सकते हैं जिसमें जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो डेल्टा एस है और इस सिलेंडर की लेंथ कितनी हो जाएगी, एल के बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखिए बच्चों, इसका फ्री बॉडी डायग्राम हम लोग बनाएंगे, ठीक है ना। तो अब फ्री बॉडी डायग्राम हम लोग बनाएंगे तो यहाँ पर क्या क्या शो कर सकते हैं। एक तो हम लोग समझ सकते हैं कि मान लेते हैं कि pressure at point A P A है, तो एक राइट साइड में यहाँ पर फोर्स दिखा सकते हैं P A into delta S के बराबर। इसी तरीके से मान लेते हैं कि बी पॉइंट पर है ना प्रेशर पी बी है, तो इस तरीके से यहाँ पर लेफ्ट की तरफ एक फोर्स दिखा सकते हैं हम लोग और उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी P B into delta S के बराबर, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है ना यही दोनों फोर्सेस लग रहे हैं, तो इस वजह से हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर P A into delta S minus P B into delta S is equal to क्या हो जाएगा, mass into acceleration that is M A naught. तो यहां से देखिए क्या आ जाएगा, P A minus P B multiplied by delta S is equal to कितना आ जा रहा है बच्चों। तो देखिए मास को लिख सकते हैं डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम हो जाएगा डेल्टा एस इंटू एल के बराबर, ठीक है। तो ये आ गया rho delta S L into A naught. तो डेल्टा एस यहाँ पर कैंसिल आउट हो जा रहा है और इस बार आप देखिए कि P A minus P B जो है, है ना, वो जीरो नहीं आ रहा है, जबकि वो कितना आ रहा है रो एल ए नॉट के बराबर। क्लियर है? तो हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अगर फ्लूइड रेस्ट पर होगी है ना ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, तब जो है सेम है ना, सेम हाइट वाले पॉइंट्स पर को हम लोग क्या बोलेंगे कि उनका प्रेशर सेम है। लेकिन यहाँ पर अगर एक्सेलरेशन है तो हम लोग ये बात इस बार नहीं कह सकते ना। तो इस बार P A minus P B की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रो एल ए नॉट के बराबर आ जाएगी, है ना। दोनों की हम लोग देख पा रहे हैं कि जमीन से हाइट जो है वो क्या है, सेम है, लेकिन फिर भी हम लोग देख पा रहे हैं कि इनके बीच में प्रेशर डिफरेंस है और वो अराइज होने के लिए है ना, इनके ऊपर आप देखिए कि जो लिक्विड है उसका लेवल अलग अलग है, है ना। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि बी के ऊपर है ना, बी के ऊपर हम लोग देख पा रहे हैं कि कितने हाइट तक फ्लूइड है, एच टू हाइट तक, लेकिन ए के ऊपर कितने हाइट तक फ्लूइड है, एच वन हाइट तक है, है ना। यही मेक श्योर कर रहा है कि ए और बी के बीच में क्या रहे, प्रेशर का डिफरेंस रहे ना। और इनफैक्ट हम लोग ये भी चाहते हैं कि ए पर जो प्रेशर है वो क्या हो, ज्यादा हो as compare to B by rho L A naught.
इसको समझने का बच्चों एक और तरीका है, जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं हमने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन दिया है, तो हॉरिजॉन्टल में हम लोग कुछ भी कर रहे हैं, है ना, तो वर्टिकल डायरेक्शन में, है ना, वर्टिकल डायरेक्शन में तो वो चीज़ अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। तो वर्टिकल के अलोंग अभी भी हम लोग क्या कह सकते हैं कि प्रेशर एट ए वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा P naught plus rho g H one. इसी तरीके से पी बी को कितना लिख सकते हैं, वो हम लोग लिख देंगे, है ना, यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं उसे, P naught plus rho g H two, है ना। वर्टिकल के अलोंग तो हम लोगों ने कोई भी छेड़खानी नहीं करी है, है ना, ये जो हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन है तो इस वजह से वर्टिकल के अलोंग तो चीजें वैसे की वैसी ही होनी चाहिए। तो इस तरीके से देखिए P A minus P B कितना आ जा रहा है, ये आ जा रहा है rho g into H one minus H two के बराबर, ठीक है। तो बच्चों अगर हम लोग इन दोनों इक्वेशंस को स्टडी करें ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, rho g H one minus H two is equal to हो जाएगा रो एल ए नॉट। तो यहाँ पर रो तो देखिए कैंसिल आउट हो गया, है ना, तो यहाँ से हम लोग क्या बोल सकते हैं, H one minus H two upon L, ये कितने के बराबर आ जा रहा है, तो ये आ जा रहा है ए नॉट अपॉन जी के बराबर, ठीक है। अब डायग्राम में देखते हैं कि H one minus H two upon L जो है ये क्या है। तो देखिए बच्चों यहाँ डायग्राम में हम लोग देख सकते हैं कि ये पूरी हाइट एच वन है, ये पूरी हाइट एच टू है। तो जो ये बची हुई हाइट है, है ना, ये जो हाइट है ये बेसिकली कितनी हो गई, H one minus H two हो गई, और जो बेस है वो एल है। तो हम लोग यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि ये जो एंगल है इसे मान लीजिए मैं कितना कह रहा हूँ, इसे मान लीजिए मैं थीटा कह रहा हूँ। तो बच्चों हम लोग टैन ऑफ थीटा को कितना लिख सकते हैं, H one minus H two upon L के बराबर, ठीक है। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि ये जो एंगल है, है ना, जो थीटा है, तो tan of that angle basically क्या आ रहा है, H one minus H two upon L के बराबर। तो देखिए बच्चों यहाँ पर हम लोग इसे क्या लिख सकते हैं, टैन ऑफ थीटा लिख सकते हैं। तो बेसिकली ए नॉट डिसाइड कर रहा है, है ना, ए नॉट डिसाइड कर रहा है कि थीटा कितना होगा, क्योंकि tan theta is equal to क्या आ रहा है, ए नॉट अपॉन जी आ रहा है, ठीक है। तो बच्चों जैसा कि हम लोगों ने एक्सपेक्ट करा था, यहाँ पर जो शेप है, है ना, वो बिल्कुल कैसा आ रहा है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आ रहा है, क्योंकि हम लोग देख पा रहे हैं कि अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो थीटा जो है हर जगह क्या है, बिल्कुल सेम है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग समझ सकते हैं कि tan theta is equal to क्या आ रहा है, ए नॉट अपॉन जी आ जा रहा है, ठीक है ना। अब देखिए बच्चों यहाँ पर हम लोग ये भी समझ पा रहे हैं कि अगर ये फ्लूइड आगे मूव कर रही होती विद सम स्पीड, लेकिन एक्सेलरेशन जो है वो नहीं होता, है ना, तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि ए नॉट वाला टर्म तो जीरो हो जाता, तो उस केस में थीटा कितना आना चाहिए था, थीटा को भी जीरो आना चाहिए था। तो unless and until there is some acceleration, तब तक यहाँ पर हम लोग समझ पा रहे हैं कि जो फ्री सरफेस है वो कैसी रहेगी, हॉरिजॉन्टल ही रहेगी।
इसी तरीके से बच्चों एक और चीज हम लोग समझ सकते हैं कि अगर एक्सेलरेशन लेफ्ट की तरफ होता तो ऑब्वियस है कि बी पे प्रेशर ज्यादा होता है ना, और ए पे प्रेशर कम होता, तो ये जो शेप है ये बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता, ठीक है। तो आइए बच्चों इसी चीज को हम लोग एक्सपेरिमेंटली प्रैक्टिकली भी देखते हैं, ठीक है। चलिए बच्चों, तो प्रैक्टिकली हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि FREE SURFACE जो है वो किस तरीके से वेरी करती है जैसे जैसे हम लोग इस बकेट को एक्सेलरेट करवाएंगे ना। जैसा कि आप देख पा रहे हैं बकेट जो है उसमें वाटर फिल है, है ना, हाफ फिल्ड बकेट है ये, और हम लोग क्या करने वाले हैं, इस बकेट पर फोर्स लगाने वाले हैं, है ना। और शुरुआत में देखिए मैंने सरफेस को कैसा माना है, बिल्कुल फ्रिक्शनलेस माना है। तो देखिए अब मैं इस पर थोड़ा भी अगर फोर्स लगाऊंगा, है ना, जैसे कि आप देख पा रहे हैं थोड़ा भी मैंने अगर फोर्स लगाया तो आप देखिए कि ये बकेट जो है एक्सेलरेट कर रहा है। अगर मैंने फोर्स बढ़ाया तो आप देखिए कि इसका जो FREE SURFACE है वो और ज्यादा, है ना, किस तरीके से स्लैंट होता जा रहा है। अब देखिए मैंने फोर्स लगाना बंद कर दिया। अब जब मैंने फोर्स लगाना बंद कर दिया है तो आप देखिए कि ऑल्दो ये काफी स्पीड पे ट्रैवल कर रही है, है ना, लेकिन इसका जो FREE SURFACE है वो अभी भी हॉरिजॉन्टल है, क्योंकि एक्सेलरेशन नहीं है यहाँ पर, है ना। एक्सेलरेशन नहीं होने की वजह से ऑल्दो हम लोग देख पा रहे हैं कि ये मूव कर रही है आगे की तरफ, लेकिन FREE SURFACE जो है वो अभी भी हॉरिजॉन्टल है, है ना। अब देखिए मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर फ्रिक्शन को बढ़ा रहा हूँ। तो जैसे फ्रिक्शन को मैंने बढ़ाया, आप देखिए तो वैसे वैसे FREE SURFACE जो है वापस से चेंज हो रहा है, है ना। अब देखिए यहाँ पर, है ना, यहाँ पर FREE SURFACE जो है किस तरीके से चेंज कर गया, और जैसे ही बकेट रुकेगा आप देखिएगा कि सरफेस वापस से हॉरिजॉन्टल हो जाएगी। देखिए, है ना, जैसा हम लोगों ने डिस्कशन करा था अभी, वो सारी चीजें हम लोगों ने यहाँ पर प्रैक्टिकली ऑब्जर्व भी कर ली, ठीक है। तो चलिए बच्चों, इन दोनों केसेस में हम लोग एक सिमिलैरिटी देख पा रहे हैं और उस सिमिलैरिटी को चलिए हम लोग एनालाइज करते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने सरफेस पर एक बहुत छोटा सा वॉल्यूम लिया जिसका मास है m, है ना। ऐसा ही मैंने दूसरे वाले डायग्राम में भी लिया जिसको ए नॉट एक्सेलरेशन से राइट की तरफ ले जाया जा रहा है। तो अब देखिए बच्चों, यहाँ पर हम लोग क्या देख सकते हैं कि जो इस पर, है ना, जो इस पर फोर्स लग रहा है वो कौन सा है, mg है बाय द अर्थ, है ना। तो इस पर जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी लग रहा है वो कितना है, mg है, ठीक है। और वही अगर हम लोग ये जो सेकंड डायग्राम है इसमें अगर ऑब्जर्व करें, है ना, इस फ्रेम के नजरिए से ही अगर हम लोग देखें तो हम लोग क्या देख पा रहे हैं कि इस पर एक तो हमें लेफ्ट की तरफ स्यूडो फोर्स लगाना पड़ेगा एम ए नॉट, उसके अलावा एम जी तो लगेगा ही। तो इन दोनों का रिजल्टेंट जो है वो क्या आ जाएगा, एम जी इफेक्टिव हम लोग नाम दे सकते हैं ना, जहां पर जी इफेक्टिव हम लोग जानते हैं कि कितना हो जाएगा, जी इफेक्टिव है ना, यहाँ पर मैं नीचे लिख देता हूँ कि जो जी इफेक्टिव है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, it will be equal to under the root of G square plus A naught का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं बच्चों कि अगर ये जो एंगल है ये अगर मान लीजिए कि थीटा है तो ये एंगल भी कितना हो गया, थीटा हो गया, है ना, और ये वाला एंगल 90 माइनस थीटा हो गया। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि जो पूरा का पूरा एंगल है, है ना, या फिर आप ऐसे समझिए कि जो एम जी इफेक्टिव है वो इस FREE SURFACE के साथ कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री।
पिछले वाले डायग्राम में भी देखिए हम लोग देख पा रहे हैं कि जो फ्री सरफेस है उसके साथ ये जो एम जी वेक्टर है वो कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री, है ना। तो हम लोग यहाँ पर क्या देख पा रहे हैं बच्चों, दोनों केसेस में सिमिलैरिटी कि जो एम जी इफेक्टिव की डायरेक्शन है, है ना, उसके परपेंडिकुलर, है ना, उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या है, ये जो फ्री सरफेस है वो है, ठीक है। तो बच्चों एक कंक्लूजन हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं कि जी इफेक्टिव जो है, है ना, वो क्या रहेगा, इज ऑलवेज, कैसा रहेगा, is always perpendicular to free surface. Clear है बात? और इसकी वजह भी हम लोग जानते हैं। वजह क्या होती है कि एक्चुअली अनलाइक सॉलिड्स, है ना, सॉलिड तो shear force है ना एक दूसरे के ऊपर लगाते हैं, लेकिन जो फ्लूइड है वो एक दूसरे के ऊपर shear force नहीं लगाते हैं, है ना। तो ये जो हम लोग देख पा रहे हैं कि ये जो मैंने छोटा सा एलिमेंट लिया है जिसका मास m है, है ना, तो इस पर हम लोग समझ सकते हैं कि कोई भी टेंजेंशियल डायरेक्शन में ना, लेफ्ट या राइट की डायरेक्शन में कोई भी इस पर फोर्स नहीं लग सकता है, अगर मैं पहले डायग्राम की बात करूँ तो। उसी तरीके से जो दूसरा डायग्राम है इसमें भी हम लोग देख पा रहे हैं कि इस पे फ्री सरफेस के पैरेलल डायरेक्शन में कोई भी फोर्स जो है वो इस पर नहीं लग सकता है, है ना, क्योंकि लिक्विड की लेयर एक दूसरे पर shear force नहीं लगाती है ना, हम लोग आइडियल फ्लूइड की बात कर रहे हैं। तो इसी वजह से जो एम जी इफेक्टिव है उसको क्या होना पड़ेगा, फ्री सरफेस के परपेंडिकुलर, वरना अगर एम जी इफेक्टिव का कोई कंपोनेंट आ गया है ना parallel to the free surface, तो ये तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि ये पार्टिकल जो है इस पर कोई और फोर्स लगा ही नहीं सकता है पैरेलल टू द सरफेस, तो ये तो इक्विलिब्रियम में रहेगा नहीं, ठीक है। तो बच्चों हम लोग कह सकते हैं कि पैरेलल टू द सरफेस अगर हम लोग बात करें तो कोई भी अगर, है ना, कोई भी अगर हम लोग छोटा सा भी वॉल्यूम ले रहे हैं जिसका मास लेटर से m है, है ना, ऑन द फ्री सरफेस, तो वो parallel to the free surface equilibrium में उसका रहना जरूरी है, ठीक है। चलिए बच्चों, तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हॉरिजॉन्टली एक्सेलरेटेड यूट्यूब्स, है ना। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इस यूट्यूब को लेफ्ट की तरफ ए नॉट एक्सेलरेशन से ले जाया जा रहा है। तो यहाँ पर भी बच्चों ये पाया गया है कि कुछ इस तरीके का ही, है ना, इस तरीके का ही जो डिफरेंस है हाइट में वो देखा गया है। तो चलिए सोचते हैं कि यहाँ पर अगर मैं थीटा निकालना चाहूँ तो ये थीटा जो है वो कितना आएगा, है ना। तो देखिए बच्चों, इसे सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका है कि मैं इसी के फ्रेम में बैठ जाना, मैं इसी के फ्रेम से अगर इसे ऑब्जर्व करूं तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा, मुझे राइट की तरफ लगाना पड़ेगा एक स्यूडो फोर्स जिस भी एलिमेंट का मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाना चाह रहा हूं। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ पर कोई एक पार्टिकल है जो कि सरफेस पर है, है ना, उसका मैं फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूँ। तो अगर उसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो मैं यहाँ पर एक तो फोर्स नीचे एम जी शो कर देता हूँ, उसके अलावा एक फोर्स मुझे राइट की तरफ शो करना होगा एम ए नॉट। इसके अलावा बाकी जो फ्लूइड है वो भी इस पर फोर्स लगा रही होगी, लेकिन हम लोग अब ये जानते हैं कि इस पर जो भी फोर्स लग सकता है वो किस डायरेक्शन में लग सकता है, उसकी डायरेक्शन जो है, है ना, वो फ्री सरफेस के क्या हो सकती है, सिर्फ और सिर्फ परपेंडिकुलर हो सकती है, है ना। जैसे कि हम लोग यहाँ पर दिखा सकते हैं कि लेटर से फ्री सरफेस की डायरेक्शन कुछ ऐसी है, ठीक है। तो अब हमें क्या मेक श्योर करना होगा कि जो भी इस पर, है ना, जो भी इस पर बाकी का फोर्स हो फ्लूइड की वजह से, रेस्ट ऑफ द फ्लूइड की वजह से, वो कैसा हो, वो हो इस फ्री सरफेस के परपेंडिकुलर, ठीक है ये बात। तो देखिए बच्चों, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक और वेक्टर दिखा दिया, ये मैं दिखा दे रहा हूँ, ये जो फोर्स है F because of rest of the fluid है ना, तो ये मैं यहाँ पर F small F, small F stands for fluid है ना, यहाँ पर मैं फ्लूइड की वजह से एक फोर्स दिखा दे रहा हूँ। तो हम लोग यहाँ पर समझ पा रहे हैं बच्चों कि यहाँ पर, है ना, यहाँ पर मैंने तीन फोर्सेस बेसिकली दिखाए हैं, ठीक है, और हमें ये समझ में आ रहा है कि ये जो पार्टिकल है, है ना, ये जो पार्टिकल है, ये एक्चुअली अगर मैं देखूं तो अलोंग द सरफेस इस पर क्या लगना चाहिए, नेट फोर्स जीरो लगना चाहिए, है ना। तो हम लोग यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि एम ए नॉट का, है ना, एम ए नॉट का जो कॉस थीटा कंपोनेंट है वो क्या होना चाहिए, एम जी के साइन थीटा के बराबर होना चाहिए। So I should write M A naught cos theta equal to M G का साइन थीटा कंपोनेंट, क्योंकि और जो भी इस पर फोर्स लग रहा होगा, है ना, जो भी फोर्स लग रहा होगा, मान लीजिए कि अगर आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर, है ना, पी नॉट की वजह से भी कोई फोर्स देख पा रहे हैं तो वो इस पर कैसा लगेगा, वो इस पर ऐसा लगेगा, है ना। तो हम लोग यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि पैरेलल टू द सरफेस, है ना, parallel to the surface M A naught का कॉस थीटा आएगा अप द इंक्लाइन और एम जी का साइन थीटा आएगा डाउन द इंक्लाइन, जो कि बैलेंस्ड होना जरूरी है, है ना, because fluids can not sustain shear stress. तो यहाँ पर देखिए एम से एम तो कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से अपने पास टैन ऑफ थीटा कितना आ गया बच्चों, टैन ऑफ थीटा आ गया ए नॉट अपॉन जी के बराबर। तो ये रिजल्ट तो बच्चों जाना पहचाना है ना, यही रिजल्ट तो आया था पिछले वाले केस में भी, है ना। तो इसका मतलब ये हो गया कि आप यहाँ पर ऐसा मान सकते हैं, है ना, इस यूट्यूब के केस में आप ऐसा मान सकते हैं कि इस पूरे में लिक्विड भरा हुआ है ना, यहाँ पर भी लिक्विड है, तो जो रिजल्ट इस पूरे में लिक्विड भरे होने पर आता वही रिजल्ट यहाँ पर फिर से आ रहा है, ठीक है। चलिए बच्चों, तो let's have a look at this beautiful problem from irodov. The question says a cylindrical vessel with water is rotated about its vertical axis with a constant angular velocity omega. Find, and there are two parts. First part is the shape of the free surface of the water and the second part is the water pressure distribution over the bottom of the vessel along its radius, provided the pressure at the central point is equal to P naught.
तो बच्चों ये एक बहुत ही बेहतरीन सवाल है। एक्चुअली इस सवाल में क्या हो रहा है कि इस बकेट को, है ना, ये जो सिलेंड्रिकल बकेट है, इसमें पानी भर के इस तरीके से इसे ओमेगा से घुमाया जा रहा है। क्लियर है? अब हमसे बोला गया है कि ये जो फ्री सरफेस है, है ना, वाटर की जो फ्री सरफेस है, उसका शेप कैसा होगा। क्लियर है ये बात? इसके अलावा देखिए दूसरे पार्ट में क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया कि जो प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन है over the bottom of the vessel along its radius, है ना, वो किस तरीके से आएगा। ठीक है, तो देखिए बच्चों, जैसा कि हम लोग यहाँ पर सोच सकते हैं, है ना, कि अगर हम लोग इस बकेट के, है ना, इस बकेट के एक्सिस के ऊपर बैठ जाएं, है ना, और हम लोग भी इसके साथ घूमना चालू कर दें, तो हमारे नजरिए में क्या होगा, since we are now in a rotating frame, तो हमारे नजरिए से ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है ये रुका हुआ नजर आएगा। तो वही मैंने यहाँ लिखा है कि ना coordinate system rotating with the bucket, the problem is purely static. ठीक है, तो हमें ये पूरा का पूरा सिस्टम स्टैटिक अगर देखना है तो हमें इसी के साथ, इसी के एंगुलर वेलोसिटी के साथ कुछ इस तरीके से घूमना पड़ेगा। क्लियर है? अब बच्चों यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि मान लीजिए कि मैं, है ना, ये जो सेंट्रल पॉइंट है, सेंट्रल पॉइंट से थोड़ा सा अलोंग द फ्री सरफेस में थोड़ा और आगे गया, है ना, तो इस जगह पर, है ना, मैंने एक स्मॉल वॉल्यूम ऑफ वाटर लिया जिसका मास कितना है, एम है। तो अब मैं देखना चाह रहा हूं कि इस एम पर, है ना, कितने फोर्सेस लग रहे होंगे। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पर देखिए, एक तो हम लोगों ने स्यूडो फोर्स लगाया जिसे फिक्शस फोर्स भी कहते हैं, है ना, क्योंकि हमें पता है, है ना, कि हमें पता है कि अगर हम लोग रोटेटिंग फ्रेम में आ गए तो हमें कौन सा फोर्स लगाना पड़ेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाना पड़ेगा, है ना, और उसी को यहाँ पर हम लोग एफ फिक्शस से डिनोट कर रहे हैं। क्लियर है ये बात? तो यहाँ पर हम लोग समझ रहे हैं कि एफ फिक्शस इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, तो इसका मैग्नीट्यूड आप जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं एम ओमेगा स्क्वायर आर हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा बच्चों हम लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट फोर्स, है ना, जो लिक्विड बाकी लिक्विड है वो इस पर फोर्स लगा रही होगी, कॉन्टैक्ट फोर्स लगा रही होगी, तो again that has to be perpendicular to the free surface. ठीक है, तो मैंने यहाँ पर एफ नॉट को फ्री सरफेस के कैसा दिखा दिया बच्चों, परपेंडिकुलर दिखा दिया है। और उसके अलावा ये जो वेट है वो तो लगेगा ही है ना वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो वही देखिए यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि इस स्मॉल, है ना, स्मॉल वॉल्यूम का हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए बच्चों कि किस तरीके से ये फाई एंगल, है ना, फाई एंगल जो है वो किन के बीच में है, एम जी और एफ नॉट वेक्टर जिस डायरेक्शन में लग रहा है, या फिर नॉर्मल आप समझ लीजिए इस सरफेस के नॉर्मल या फिर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, है ना, उससे ये जो एम जी वेक्टर है वो कितना एंगल बना रहा है, फाई बना रहा है। ठीक है, और हम लोग ये देख पा रहे हैं कि एफ नॉट भी जो है इस वर्टिकल लाइन से कितना एंगल बना रहा है, फाई बना रहा है। और जो एम ओमेगा स्क्वायर है वो तो कैसा है, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल है, है ना, मतलब कि पॉजिटिव आर कैप की डायरेक्शन में ये है। ठीक है, अब बच्चों हम लोग समझ पा रहे हैं कि हम लोग जिस फ्रेम से बातें कर रहे हैं उस फ्रेम से ये पूरा का पूरा जो लिक्विड है वो इक्विलिब्रियम में नजर आना चाहिए, है ना। तो वही यहाँ लिखा है कि for equilibrium the total force on M must be equal to zero. इसका मतलब इन तीनों फोर्सेस का समेशन बच्चों क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों अगर हम लोग यहाँ पर, है ना, यहाँ पर अगर हम लोग पैरेलल टू दिस सरफेस बात करें ना, इस मोमेंट पर जहां पर सरफेस है उसके पैरेलल डायरेक्शन में बात करें, तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि एम ओमेगा स्क्वायर आर और सरफेस के बीच में एंगल फाई हो जाएगा। क्लियर है ये बात। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर मैं एक और टेंजेंट बना दूं तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि इस लाइन के अलॉन्ग, है ना, इस टेंजेंट के अलॉन्ग हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग अप द, है ना, अप द टेंजेंट हम लोग कह सकते हैं कि कितना फोर्स लग रहा है, एम ओमेगा स्क्वायर आर का कौन सा कंपोनेंट बच्चों, कॉस ऑफ फाई। और डाउन द टेंजेंट हम लोग समझ पा रहे हैं कौन सा फोर्स लग रहा है, एम जी का साइन फाई। ये दोनों को आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि मैंने यहाँ पर parallel to the free surface जो है फोर्सेस को चुना है, ठीक है। तो यहां से देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, टैन ऑफ फाई, इसकी वैल्यू कितनी आ जा रही है, एम से एम तो कैंसिल आउट हो गया, तो ये आ जा रहा है omega square R upon G के बराबर। तो ये बच्चों हमारे पास क्या आ गया, टैन फाई आ गया, जिसकी वैल्यू कितनी आ रही है, omega square R upon G. और यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो आर है, है ना, आर यहाँ पर क्या है, तो ये जो एलिमेंट मैंने सेलेक्ट किया है वो एक्चुअल में जिस सर्कल में घूम रहा है उस सर्कल का रेडियस है, ठीक है। तो बच्चों उसी चीज को मैंने यहाँ पर डायग्राम में दिखाया है कि ये जो स्मॉल एलिमेंट था ना, स्मॉल वॉल्यूम था, ये एक्चुअली जिस सर्कल में घूम रहा है उस सर्कल का रेडियस हम लोगों ने आर से डिनोट करा था। तो यहाँ पर जो सेंट्रल पॉइंट है बच्चों, उससे ऊपर वाली एक्सिस को मैंने जेड एक्सिस कहा और जो राइट वाली एक्सिस है उसे मैंने आर एक्सिस कहा, जिस वजह से इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या आ गया, इस पॉइंट का एक्चुअली कोऑर्डिनेट आ जाएगा आर कॉमा जेड, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर अगर मैं, यहाँ पर अगर मैं स्लोप देखना चाहूं तो मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा D Z upon D R. तो D Z upon D R, जो कि हम लोग बड़े आराम से डायग्राम में देख पा रहे हैं बच्चों कि वो किसके बराबर आ जाएगा, तो वो बराबर आ जाएगा टैन ऑफ फाई के। और अभी अभी हम लोगों ने टैन फाई की वैल्यू भी निकाल ली, वो कितना आ रहा है, omega square R upon G के बराबर आ रहा है। क्लियर है ये बात। तो बच्चों अगेन मैं आपको ये रिमाइंड करा दूं है ना कि यहाँ पर मैंने एफ नॉट को फ्री सरफेस के, ये जो फ्री सरफेस है इस जगह पर, तो उसके परपेंडिकुलर क्यों लिया है, because unlike solids liquid can not exert a static force tangential to the surface. इसी वजह से बच्चों एफ नॉट जो है, that is the force on M due to the neighbouring liquid, must be perpendicular to the surface.
अब बच्चों अगर यहाँ से हम लोग आगे बढ़ें तो हम लोग समझ सकते हैं कि इसे इंटीग्रेट कर देने पर हमारे को, है ना, हमारे को क्या मिल जाएगा, हमारे को इक्वेशन मिल जाएगा ना। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं d z is equal to omega square R d r upon g के बराबर, ठीक है। अब बच्चों हमारे को लिमिट्स पुट करनी है ना, तो हम लोग यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि z इक्वल टू ज़ीरो कहाँ पर है, जहाँ पर r इक्वल टू ज़ीरो हमने लिया है, है ना। और यहाँ पर हम लोग क्या कह सकते हैं, किसी भी r पर लेटर से इस z की वैल्यू z है, है ना। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चों, यहाँ से हमारे पास आ, आ जाएगा z is equal to omega square, और लिमिट पुट कर देंगे तो ये बन जाएगा r square upon two g, है ना। तो z की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, omega square r square upon two g आ गई। क्लियर है? तो बच्चों यहाँ से अब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जैसे किसी भी मान लीजिए कि हम लोग z हाइट पर गए, है ना, किसी भी मान लीजिए कि z हाइट पर गए कुछ इस तरीके से ना, यहाँ पर मान लीजिए कि हम लोग समझ पा रहे हैं कि ये वाले पॉइंट की हाइट कितनी है, z है। तो अगर हम लोग रेडियली डायरेक्शन में बात करें ना, रेडियल डायरेक्शन में बात करें तो इस पॉइंट पर, है ना, ये पॉइंट जो है इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा आर कॉमा ज़ीरो, है ना, x equal to r y equal to zero, क्योंकि जो बिल्कुल सबसे नीचे वाला पॉइंट है उसे मैंने क्या माना है, ओरिजिन माना है। तो इस पॉइंट के ऊपर हम लोग देख पा रहे हैं कि फ्लूइड की हाइट कितनी है, z है, जिसकी वैल्यू है omega square r square upon two g के बराबर, ठीक है। तो हम लोग ये समझ पा रहे हैं कि अगर बच्चों इस पॉइंट पर प्रेशर हमारे को सवाल में पी नॉट मानने को कहा गया है, ठीक है, तो सेम यही प्रेशर यहाँ पर भी हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये दोनों ही पॉइंट्स बिल्कुल एटमॉस्फेयर से एक्सपोज्ड हैं। तो हम लोग देखिए यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि अगर मैं, है ना, इस आर कॉमा ज़ीरो पर, इस पॉइंट पर अगर मैं प्रेशर की बात करूं तो वो कितना हो जाएगा बच्चों, तो वो हो जाएगा P naught plus rho g, और हाइट कितनी है, z है। तो अगर मैं z की वैल्यू बच्चों भर दूं तो यहाँ से p इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, P naught plus rho g, और z के बदले क्या आ जाएगा, omega square r square upon two g के बराबर। तो इसे फर्दर अगर सिंप्लीफाई करें तो g से g कैंसिल आउट हो जाएगा, तो p इज इक्वल टू कितना आ जा रहा है, P naught plus rho omega square r square upon two के बराबर। तो इस तरीके से बच्चों हम लोग क्या देख पा रहे हैं कि ये जो टू डी में जिसे हम लोगों ने पैराबोला कहा है ना, इस शेप को हम लोगों ने क्या कहा, पैराबोला कहा, जिसकी इक्वेशन हमारे पास कितनी आ रही थी, आप देख सकते हैं बच्चों इसकी इक्वेशन जो है हमारे पास आ रही थी z is equal to omega square r square upon two g आ रही थी, है ना। तो ये टू डी में अगर बात करें तब तो ये पैराबोला थी, है ना, लेकिन हम लोग देख पा रहे हैं कि ये जो डायग्राम है ये तो थ्री डी में है ना। इस आप समझिए कि इस पैराबोला को थ्री डायमेंशन में है ना, आपको इसे घुमाना है एक्चुअली, तो घुमाने पर ये थ्री डी फिगर बनेगा और इस थ्री डी फिगर का बच्चों नाम हो जाता है पैराबोलॉइड। तो वही देखिए हमारा फाइनल जवाब क्या हो जाएगा, the paraboloid of revolution that is z is equal to क्या आ जाएगा, omega square r square upon two g, है ना, where z is the height measured from the surface of the liquid along the axis of the vessel, r is the distance from the rotation axis. और सेकंड पार्ट का जवाब हमारा क्या आ गया, P is equal to P naught plus half rho omega square r square. Clear है ये बात? तो देखिए बच्चों, इस सवाल को सॉल्व करने का मैं एक और मेथड आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। तो इस बार हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर जैसे हम लोग देख पा रहे हैं कि ओरिजिन जो है, है ना, वो जीरो कॉमा जीरो यहाँ पर है at the centre of the entire free surface, है ना। तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ से अगर मैं राइट की तरफ आर डिस्टेंस आगे जाऊं और फर्दर डी आर और आगे चले जाऊं, तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा वॉल्यूम ऑफ वाटर है ना, मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। अब मान लीजिए कि इसका जो यहाँ पर जो, जो एरिया आप देख पा रहे हैं ना, जिसे मैंने शेड किया है, वो लेटर से कि ए है। तो अगर आर है ना, आर रेडियल डिस्टेंस पर मान लीजिए कि मैं प्रेशर पी एज्यूम कर रहा हूँ और आर प्लस डी आर पर pressure P plus D P assume कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाना चाहूँ, है ना, इस छोटे से एलिमेंट का अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाना चाहूँ तो मैं क्या दिखाऊंगा कि यहाँ पर है ना, प्रेशर लेफ्ट साइड कितना है, पी है, तो यहाँ पर इसे राइट की तरफ फोर्स मिल रहा होगा P D A, sorry P into A, मैंने एरिया एज्यूम किया है तो मैं यहाँ बोल देता हूँ पी इंटू ए। और इसी तरीके से है ना, टुवर्ड्स लेफ्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि इस पर फोर्स कितना लग रहा होगा, P plus D P multiplied by A. इस बार मैं रोटेटिंग फ्रेम से बच्चों बात नहीं कर रहा हूँ, है ना, मैं बिल्कुल ग्राउंड फ्रेम से बात कर रहा हूँ। तो हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर है ना, ये जो वाटर है ना, वाटर का जो ये छोटा सा वॉल्यूम मैंने लिया है, ये कहाँ पर है, ये वेल इनसाइड द बल्क है। क्लियर है ये बात? तो ये वेल इनसाइड द बल्क है, तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि इस पर है ना, राइट की तरफ पी ए लग रहा है और लेफ्ट की तरफ कितना लग रहा है, P plus D P into area लग रहा है। और बाकी की जो फ्लूइड है, है ना, बाकी की जो फ्लूइड है वो इस पर किस तरीके से फोर्स लगा रही होगी, वो जो है इस पर वर्टिकल डायरेक्शन में रिमेनिंग फ्लूइड फोर्स लगा रही होगी, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं कि हमें ये क्या करता हुआ नजर आ रहा है, ये जो छोटा सा एलिमेंट है ये तो हमें बच्चों सर्कुलर मोशन करता हुआ नजर आ रहा है, है ना, कुछ इस तरीके से ना। यहाँ पर मैं क्या बना सकता हूँ, यहाँ पर मैं ये बना रहा हूँ कि उसकी जो ट्रेजेक्ट्री है वो कैसी है ना, ग्राउंड फ्रेम से ये इस तरीके से घूमता हुआ नजर आ रहा है। तो हम लोग क्या बोल देंगे यहाँ पर कि जो लेफ्ट की तरफ या फिर जो सेंटर है इस एलिमेंट के सर्कल का, है ना, ये जो centre of this circle which is being traced by this element है, तो वो लेफ्ट की तरफ आ रहा है इस पर्टिकुलर डायग्राम के हिसाब से। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि जो सेंटर की तरफ नेट फोर्स आ रहा है वो कितना आ रहा है, इस डायग्राम से हम लोग देख पा रहे हैं कि वो डीपी है ना, डीपी इंटू ए के बराबर आ रहा है, ठीक है। तो मैं वही यहाँ लिख देता हूँ डीपी इंटू एरिया है ना, डीपी इंटू एरिया कितने के बराबर होना चाहिए, इसका मास जो कि मैंने लेटर से कि डीएम माना है, तो डीएम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर आना चाहिए। क्लियर है ये बात? तो यहाँ पर हम लोग क्या देख पा रहे हैं, हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं बच्चों कि डीएम है ना, डीएम को क्या लिख सकते हैं हम लोग, डीएम को लिख सकते हैं डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो डेंसिटी रो हो गई वाटर की, वॉल्यूम कितना हो गया, ए इंटू डी आर हो गया, है ना, और साथ में ओमेगा स्क्वायर आर भी आ रहा है। तो डीपी इंटू ए, ए से आपका ए देखिए कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर, हमारे पास देखिए अब आ जाएगा dp is equal to rho omega square R D R. तो जब हम लोग इसे इंटीग्रेट करेंगे, है ना, तो हम लोग क्या बोल देंगे कि r इक्वल टू जीरो पर प्रेशर पी नॉट है और लेटर से कि किसी r रेडियल डिस्टेंस पर प्रेशर कितना हो गया, पी हो गया। तो यहां से देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, P minus P naught is equal to rho omega square R square upon two के बराबर। तो यहां से भी देखिए बच्चों हमारे पास सेम इक्वेशन आ रही है, P is equal to P naught plus rho omega square R square upon two के बराबर। तो बच्चों आई होप कि आपको इस सवाल को सॉल्व करने के दोनों मेथड जो हैं वो अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। चलिए बच्चों, तो इस लेक्चर का आखिरी सवाल देखते हैं। सवाल है, a cubical box is completely filled with mass m of a liquid and is given a horizontal acceleration a as shown. Assume zero pressure at minimum pressure point. Find force by the liquid on face A B F E, B F H D, A C G E and C G H D. तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हम लोग क्या देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक क्यूबिकल बॉक्स है जो कि पूरी तरीके से पानी से भरा हुआ है ना, यहाँ पर पूरा का पूरा ये पानी से भरा हुआ है, ठीक है। अब इस कंटेनर को जो है क्या करा जा रहा है बच्चों, एक्सेलरेट करवाया जा रहा है टुवर्ड्स राइट। क्लियर है ये बात? तो हम लोग यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि सवाल में हमसे चार चीजें पूछी गई है ना। यहाँ पर कौन-कौन से फेसेस हैं जिन पे हमसे फोर्स पूछा गया है। एक तो है ए बी एफ ई, मतलब कि ये टॉप फेस, फिर है बी एफ एच डी मतलब ये वाला फेस, फिर है ए सी जी ई मतलब ये लेफ्ट वाला फेस, और एक है सी जी एच डी है ना, मतलब कि बिल्कुल जो बॉटम सरफेस है, ठीक है। तो इन चारों फेसेस पर हमें फोर्स निकालना है जो लिक्विड एक्सर्ट कर रही है, ठीक है। तो बच्चों इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हम लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग अप्रोच लगाएंगे। आप देखिए यहाँ पर बच्चों की अगर मैं एक ऐसे, है ना, एक ऐसे फ्रेम में बैठ जाऊं, या आप सोचिए कि एक ऐसे ट्रक में बैठ जाऊं जिसमें ये कंटेनर रखा हुआ है, है ना, तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि इस ट्रक का एक्सेलरेशन कितना है, ट्रक का एक्सेलरेशन राइट की तरफ ए है।
अब अगर मैं इस फ्रेम में बैठ गया तो मुझे क्या लगेगा? मुझे लगेगा कि ये जो कंटेनर है वो तो रुका हुआ है, पर अब मुझे मजबूरन क्या लगाना पड़ेगा? मुझे हर एक एलिमेंट पर, है ना, हर एक एलिमेंट पर मुझे लेफ्ट की तरफ स्यूडो फोर्स लगाना पड़ेगा। क्लियर है? तो बेसिकली आप ऐसे सोचिए बच्चों कि अगर मैं कोई भी एक, है ना, कोई भी एक छोटा सा वॉल्यूम लेता हूं अंदर, तो पहले मैं उस पर जिस तरीके से mg नीचे की तरफ लगता हुआ दिखाता था, अब उसी तरीके से लेफ्ट की तरफ मैं क्या लगता हुआ दिखाऊंगा, उस पर ma दिखाऊंगा। ठीक है, तो एक तरीके से बच्चों हम लोग समझ सकते हैं कि जो काम, है ना, जो काम G करता था डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वैसा ही काम अब कौन कर रहा है? A कर रहा है, लेकिन लेफ्ट की डायरेक्शन में। क्लियर है ये बात? तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि मान लीजिए कि यहाँ पर कोई पॉइंट वन है, है ना, और यहाँ पर कोई पॉइंट टू है, तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि mg की वजह से, है ना, या फिर G की वजह से डाउनवर्ड डायरेक्शन हम लोग क्या कहते थे कि अगर यहाँ का प्रेशर जो है, अगर यहाँ का प्रेशर P है तो यहाँ का प्रेशर हम लोग कितना कह देते थे, P plus rho G Y कह देते थे। अगर हम लोग समझ पा रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो कितनी है, Y है। क्लियर है? तो उसी तरीके से बच्चों हम लोग क्या कह सकते हैं कि अगर मैं कोई पॉइंट थ्री यहाँ पर ले रहा हूँ, है ना, और इन दोनों पॉइंट के बीच में, है ना, वन और थ्री है तो ये सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पर, लेकिन इनके बीच में मान लीजिए कि दूरी x की है, तो अब हम लोग समझ पा रहे हैं कि अगर वन पॉइंट का प्रेशर P है तो अगर कंपेयर करें तो हम लोग थ्री पॉइंट के प्रेशर को क्या कह सकते हैं, P पॉइंट के प्रेशर को हम लोग कह सकते हैं P plus rho G X, है ना। यहां पर जो G का रोल है वो कौन प्ले करेगा, G का रोल जो है वो A प्ले करेगा। ठीक है, अब देखिए बच्चों, आई होप कि आप समझ पा रहे हैं कि जो B से लेकर के F है ना, B से लेकर के जो F है, जो BF लाइन है, इस लाइन पे आप समझ सकते हैं कि प्रेशर क्या होगा, मिनिमम होगा, क्योंकि यहां से नीचे अगर हम लोग जाएंगे तो G की वजह से, है ना, डाउनवर्ड डायरेक्शन में G की वजह से हम लोग समझ पा रहे हैं कि प्रेशर लगातार बढ़ता जाएगा। और अगर इस लाइन से लेफ्ट की तरफ जाएंगे, है ना, अगर इस लाइन से लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो जैसा काम G कर रहा है उसी तरीके का काम लेफ्ट की डायरेक्शन में A कर रहा है, है ना। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि अगर यहाँ से नीचे जाएंगे तो भी प्रेशर बढ़ेगा, अगर यहाँ से लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो भी प्रेशर बढ़ेगा। इसका मतलब ये जो BF लाइन है, इस लाइन पर हम लोग हर जगह प्रेशर को क्या कह सकते हैं, मिनिमम कह सकते हैं। और मिनिमम प्रेशर हमसे कितना अज्यूम करने को कहा गया है, जीरो अज्यूम करने को कहा गया है। ठीक है, अब देखिए बच्चों, सवाल में हमसे सबसे पहले क्या पूछा गया था, हमसे सबसे पहले पूछा गया था force on A B F E, है ना, मतलब कि ऊपर वाला जो वॉल है, है ना, ऊपर वाला जो ये जो रूफ है, इस पे हमसे फोर्स पूछा गया है बाय द लिक्विड. ठीक है, तो अगेन बच्चों मैं आपको रिवाइज करा दूं, अगर ये पूरा का पूरा कंटेनर रेस्ट पे होता तब तो हम लोग सिंपली क्या बोल देते कि ये जो पूरी की पूरी है ना, ये जो पूरी की पूरी रूफ है, ठीक है, यहाँ पर हर जगह प्रेशर क्या रहता, जीरो ही रहता। क्लियर है, क्योंकि बी एफ पर हमने जीरो माना है तो यहाँ पर हम लोग कह देते कि हर जगह प्रेशर जीरो है तो कोई भी ऊपर की तरफ फोर्स नहीं लग रहा है। लेकिन अब जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं वैसे वैसे प्रेशर क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है ना। तो मैं आपको बता देता हूं बच्चों कि किस तरीके से प्रेशर जो है वो चेंज हो रहा है ना। जैसे कि मान लीजिए मैं इस बी एफ लाइन से लेफ्ट की तरफ एक्स डिस्टेंस गया, अब यहां पर मान लीजिए कि मैंने क्या करा, मैं फर्दर जो है, है ना, डी एक्स और आगे चला गया, ठीक है, मैं यहां से जो है फर्दर कितना आगे चला गया, डी एक्स और आगे चला गया, ठीक है। तो अब हम लोग समझ पा रहे हैं कि यहां पर हमारे को एक, एक स्ट्रिप मिलेगा, है ना, एक स्ट्रिप मिल जाएगा हमारे को। और यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं कि जस्ट बिकॉज कि ये बॉक्स कैसा है, ये जो बॉक्स है वो क्यूबिकल है, तो हम लोग साइड लेंथ लेटर से कि एल मान ले रहे हैं, ठीक है, तो सारी की साइड लेंथ जो है वो एल है। तो ये जो एरिया है ये कितना हो गया, ये एरिया हो गया L into D X area. अब हम लोग समझ पा रहे हैं कि यहां पर इस लोकेशन पर जो प्रेशर होगा वो कितना हो चुका होगा, यहां पर जो प्रेशर है वो एक्चुअली हो चुका होगा बिकॉज ऑफ ए कितना, रो ए एक्स। जिस तरीके से रो जी एच होता था नीचे की तरफ, उसी तरीके से यहाँ पर रो ए एक्स हो चुका होगा प्रेशर। तो हम लोग समझ पा रहे हैं बच्चों कि यहाँ पर जो स्ट्रिप हमने यहाँ पर हासिल करी है, है ना, इस स्ट्रिप के ऊपर कितना फोर्स लग रहा होगा। तो मैं डी एफ बराबर कितना बोल दूंगा, तो डी एफ बराबर बच्चों हो जाएगा प्रेशर इनटू एरिया। तो प्रेशर हो गया रो ए एक्स, इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो एरिया कितना है, एल डी एक्स है। अब इसे हमें सिर्फ और सिर्फ क्या कर देना है, इंटीग्रेट कर देना है। और कहां से कहां तक इंटीग्रेट करेंगे, तो x will vary from zero से लेकर के एल तक। क्लियर है ये बात? तो चलिए इसे इंटीग्रेट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, force on A B F E, और वो कितना आ जा रहा है देखिए, rho into A into L. यहाँ तक तो ये सारी चीजें कांस्टेंट है। एक्स डी एक्स का integration x square upon two और लिमिट पुट कर देंगे तो ये L square upon two. Clear है? तो बेसिकली ये कितना आ गया, rho A L cube upon two आ गया हमारे पास। अब देखिए सवाल में हमारे को क्या दे रखा है, सवाल में हमारे को टोटल मास एम दे रखा है। तो एम बेसिकली क्या था, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, वॉल्यूम हो जाएगा एल क्यूब, तो rho into L cube basically M हो गया। तो force on A B F E ये कितना आ गया बच्चों, रो एल क्यूब को एम बोल देंगे तो एम ए अपॉन टू। तो यही हो जाएगा बच्चों हमारे पहले पार्ट का जवाब, ठीक है। अब बच्चों इसी सवाल को है ना, इसी पार्ट को सॉल्व करने का मैं आपको एक और मेथड बताता हूं। ऐसा मेथड हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में देखा है, है ना। यहाँ पर हम लोग प्रेशर डायग्राम बनाएंगे और उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पर जो वॉल्यूम आएगा वही हमारा आंसर हो जाता था, ठीक है।
तो ये देखिए बच्चों, यहाँ पर मैंने प्रेशर डायग्राम बना दिया ना। हम लोग जानते हैं कि ये जो एफ बी है, यहाँ पर प्रेशर कितना था, यहाँ पर प्रेशर बेसिकली था जीरो, और हम लोग देख पा रहे थे कि लेफ्ट की तरफ जो प्रेशर है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, और ए ई वाले, है ना, ये जो ए ई वाली लोकेशन है तो वहां पर प्रेशर कितना हो गया, रो ए एल हो गया। तो वहां पर मैंने रो ए एल प्रेशर इस तरीके से दिखाया है ना, और हर जगह प्रेशर जो है वो लीनियरली बढ़ रहा था, तो यहाँ पर इसीलिए, है ना, हम लोगों ने बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट कर दिया है। तो इसका वॉल्यूम जो है वो कितना हो जाएगा, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया यहाँ पर ट्राइंगल है, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे, हाफ इंटू बेस। अब बेस कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि अगर मैं ए बी को परपेंडिकुलर मानूं और रो एल को बेस मानूं तो बेस हो जाएगा रो ए एल और परपेंडिकुलर ए बी जो कि एल है, तो half into base into height. ये तो हो गया cross sectional area, that is triangle का एरिया। अब इसको डेप्थ से मल्टीप्लाई कर देंगे, डेप्थ अगेन कितना है, ये जो ए ई है वो तो एल है, तो यहाँ पर एल से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वॉल्यूम आ जाएगा। और हम लोगों ने डैम वाले सवाल में, है ना, जो रिजर्वायर वाला सवाल था पिछले लेक्चर का, उसमें हम लोगों ने ऑलरेडी सीख लिया था कि ये जो वॉल्यूम है ये हमें क्या दे देगा, फोर्स दे देगा। तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या आ जा रहा है, अगेन ये आ जा रहा है, देखिए rho A L cube upon two, जो कि कितना बन गया, जो कि अगेन बन गया एम ए अपॉन टू के बराबर। तो इस तरीके से देख पा रहे हैं बच्चों कि हमारे पास force on A B F E वो कितना आ जा रहा है, एम ए अपॉन टू आ जा रहा है। और ये हम लोगों ने दो दो तरीकों से निकाल करके देखा, एक तो प्रॉपर इंटीग्रेट करके और एक हम लोगों ने यहाँ पर प्रेशर डायग्राम बना करके उसका वॉल्यूम निकाल लिया, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट करते हैं ना। नेक्स्ट पार्ट कौन सा है, नेक्स्ट पार्ट में हमसे पूछा गया है force on face B F H D, है ना। तो B F H D face कौन सा है, वो तो ये वाला है, है ना। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं बच्चों कि लेफ्ट की तरफ जरूर, है ना, लेफ्ट की तरफ जरूर ए की वजह से प्रेशर चेंज हो रहा है, लेकिन वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो सिर्फ और सिर्फ जो प्रेशर में वेरिएशन आएगा वो किसकी वजह से आएगा, जी की वजह से आएगा, ठीक है। तो देखिए बच्चों यहां पर मैंने ये जो बी एफ एच डी है ना, मैंने यहां पर ये वाली साइड अलग से दिखा रखी है। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि बी एफ है ना, इस जगह पर हम लोग समझ पा रहे हैं कि प्रेशर कितना होगा, प्रेशर जो है वो इस लाइन पर जीरो होगा। और जैसे जैसे हम लोग नीचे आते जा रहे हैं तो सबसे ज्यादा प्रेशर एच डी पर होगा, है ना। तो यहाँ पर प्रेशर जो है वो कितना हो चुका होगा डी एच पर, वो हो चुका होगा रो जी एच। तो चलिए इस सवाल को प्रेशर डायग्राम के थ्रू निपटा देते हैं, ठीक है।
तो देखिए बच्चों, यहाँ पर मैंने प्रेशर डायग्राम बना दिया है ना, बेस पर हम लोग समझ पा रहे हैं कि प्रेशर रो जी एल हो चुका होगा, है ना, नीचे की डायरेक्शन में सिर्फ जो प्रेशर है वो जी की वजह से वेरी करेगा। तो यहाँ पर हम लोग समझ पा रहे हैं कि इस बार, है ना, इस बार इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, तो अगेन ट्रायंगल का एरिया इंटू डेप्थ कर देंगे, तो ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा हाफ इंटू बेस हम लोग लिख सकते हैं रो जी एल, और हाइट कितनी हो जाएगी, ये हाइट एल है तो into L multiplied by depth, depth कितनी है वो भी एल है, तो यही हो जाना चाहिए क्या, फोर्स ऑन किस पे निकालना था, बी एफ एच डी पे, है ना। तो हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, force on B F H D वो हो जाएगा rho L cube into G upon two, rho L cube को मास एम लिख सकते हैं, तो ये हो गया एम जी अपॉन टू, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों हमारे को फोर्स निकालना है ए सी जी ई पे, है ना, तो ये वाला जो फेस है इस पर हमारे को फोर्स निकालना है। तो हम लोग समझ पा रहे हैं बच्चों की जो लेफ्ट की तरफ जो ए है उसकी वजह से जो है, है ना, सिर्फ उसकी वजह से अगर हम लोग देखें तो हर एक लोकेशन पर प्रेशर कितना आ जाएगा, उसकी वजह से आ जाएगा रो ए एल, क्लियर है ये बात। लेकिन नीचे की तरफ जैसे जैसे हम लोग जाएंगे प्रेशर और बढ़ेगा बिकॉज ऑफ दिस जी, है ना, तो ये जो जी है इसकी वजह से नीचे की तरफ प्रेशर और बढ़ता चला जाएगा। तो हम लोग समझ पा रहे हैं कि मिनिमम प्रेशर कहां पर होगा, मिनिमम प्रेशर जो वो ए ई पर होगा और वो कितना होगा, रो ए एल, और सबसे ज्यादा प्रेशर जी सी पर होगा और वो कितना होगा, रो ए एल में और क्या ऐड होगा, रो ए एल में रो जी एल, ये भी ऐड करना होगा, ठीक है। तो ये देखिए बच्चों मैंने प्रेशर डायग्राम बनाया है, जैसा कि हम लोग देख पा रहे थे कि प्रेशर की शुरुआत इस बार कितने से होगी, रो ए एल से होगी, तो यहाँ पर रो ए एल मैंने बना दिया, और जैसे जैसे हम लोग नीचे आते जा रहे हैं वैसे वैसे प्रेशर क्या होता जा रहा है और बढ़ता जा रहा है, है ना, जैसे जैसे नीचे आते जा रहे हैं प्रेशर बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और रो ए एल की वजह से, है ना, अगर मान लीजिए कि जी नहीं होता, सिर्फ यहाँ पर स्यूडो फोर्स लग रहा होता, तो उसकी वजह से ये जो ए ई सी जी वॉल है इस पर हर जगह प्रेशर क्या होता, सेम होता, रो ए एल के बराबर होता। लेकिन जैसे जैसे नीचे आ रहे हैं तो जी की वजह से प्रेशर बढ़ता जा रहा है और सबसे नीचे प्रेशर कितना हो जाएगा, rho A L plus rho G L के बराबर, ठीक है। तो अब हमारे को क्या निकालना है, इसका वॉल्यूम निकालना है। तो अगेन क्रॉस सेक्शनल एरिया निकाल लेते हैं, उसको डेप्थ से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इस बार क्रॉस सेक्शनल जो है वो ट्रेपीजियम है, तो एरिया कितना हो जाएगा, half into sum of parallel sides, sum of parallel sides कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा रो ए एल, है ना, रो ए एल में कितना जोड़ देंगे, plus rho A L plus rho G L, rho A L plus rho G L, और उसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, half into sum of parallel sides into distance between them, distance तो एल का है, क्लियर है, तो यहाँ पर एल मल्टीप्लाई कर देंगे, साथ ही साथ डेप्थ जो है वो एल का है, तो अगेन एक एल आ गया। तो यहां से देखिए हमारे पास फाइनली क्या आ जाएगा, हाफ, है ना, half into rho into L cube, ये तो कॉमन आ गया, अंदर क्या आ जाएगा, अंदर देखिए हमारे पास आ जाएगा टू ए प्लस जी आ जाएगा, ठीक है। अब रो ए है ना, यहाँ पर हम लोग समझ पा रहे हैं कि ये जो रो इंटू एल क्यूब है ये तो मास हो गया, तो ये कितना बन जाएगा M upon two multiplied by G plus twice of A. तो बच्चों हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा M G by two plus M A, ठीक है। तो अब बच्चों हम लोग आखिरी पार्ट पे आ जाते हैं ना, जिसमें हमसे फोर्स पूछा है सी जी एच डी है ना, मतलब कि बेस पे पूछा है। तो इसको करने का बच्चों एक बहुत ही आसान तरीका ये हो जाएगा कि अगर मैं यहाँ पर है ना, मैं सिर्फ फ्लूइड का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं, है ना, जो फ्लूइड है इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं, तो हम लोगों ने ऑलरेडी ये निकाल रखा है कि जो ये जो ए बी एफ ई है ना, जो ऊपर की छत है, तो उस पर फ्लूइड कितना फोर्स लगा रही थी, तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल रखा है। वो देखिए आ रहा था बच्चों एम ए बाई टू, तो बदले में फ्लो, ये जो ऊपर वाली जो छत है वो भी पानी पर कितना फोर्स लगाएगी, नीचे की तरफ एम ए बाई टू लगाएगी, ठीक है। तो ये मैंने सिर्फ किसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया बच्चों, ये फ्लूइड का है ना, इस फ्लूइड का फ्री बॉडी डायग्राम बनाया मैंने, ठीक है। और इसके अलावा बच्चों हम लोग और क्या कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं कि इस पर फोर्स ऑफ ग्रेविटी तो लगेगा ही, है ना, नीचे की तरफ इस पर एम जी बाय है ना एम जी है ना, एम जी लगेगा नीचे की तरफ। क्लियर है ये बात। अब इसके अलावा और जो भी फोर्सेज है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है ना, चाहे आप स्यूडो फोर्स कह लीजिए, चाहे ये जो नॉर्मल रिएक्शन है इन वॉल्स के थ्रू वो कह लीजिए, वो सारे के सारे फोर्सेस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहे हैं। तो वर्टिकल डायरेक्शन में फ्लूइड पर एक तो ऊपर से नीचे की तरफ एम ए बाई टू लग रहा है, एक वेट लग रहा है, तो इनको रोकने वाला फोर्स कौन सा है, ये जो सी डी एच जी, ये जो बीच, ये जो नीचे का जो फ्लोर है, एक्चुअली ये इस पर क्या लगा रहा है, ऊपर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा है, है ना, जिस वजह से ये फ्लूइड जो है ये वर्टिकल डायरेक्शन में मूव नहीं कर पा रही है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, normal has to be equal to M G plus M A upon two के बराबर, और यही हो जाएगा बच्चों हमारा फाइनल आंसर। तो बच्चों आई होप कि आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। इन केस अगर कोई डाउट रह जाता है then feel free to contact me, I will be very happy to help you. Take care बच्चों, बाय बाय।